हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका gear institute के यूट्यूब चैनल में। तो आज का हमारा टॉपिक है sine bar. Sine bar आपने देखा होगा मेट्रोलॉजी एंड इंस्ट्रूमेंटेशन की लैब में, ये एंगल्स फाइंड आउट करने के काम आता है। जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, कोई इंक्लाइंड ऑब्जेक्ट है और उसका हमें एंगल फाइंड आउट करना है, तो हमें ये sine bar हेल्प करता है एंगल फाइंड आउट करने में। तो किस तरह से होगा, ये कैसे यूज करते हैं, तो आइए देखते हैं। देखिए ये sine bar, एक और बात बता दूं कि आजकल इंडस्ट्री में ये नहीं यूज होता, लेकिन आ, हमें डिप्लोमा डिग्री क्लियर करना है तो हमें करना ही पड़ेगा। तो ये बेसिक्स होते हैं जो हमें सीखने बहुत जरूरी हैं कि ये एंगल्स फाइंड आउट करने, कहाँ से आइडिया आया, क्या आइडिया लगाया था पहले ये इंसान ने, किस तरह से इंजीनियर्स ने चीजें आगे बढ़ाई, ठीक है। तो बेसिक पता होगा तभी हम आगे बढ़ेंगे ना, तो इसलिए हमें sine bar पता करना है। तो ये जो होता है हमारे पास, ये sine bar होता है, देखिए ये वाला पार्ट, और यहाँ पे रोलर लगे होते हैं, ये रोलर है, ये फिक्स हमें बना बनाया मिलता है, ठीक है। मार्केट में अगर आप लोगे इसको तो ये बना बनाया आपको मिलेगा। तो ये जो पार्ट है ये इसका हिस्सा नहीं है, ये एक स्लिप गेज होता है। स्लिप गेज क्या होते हैं अगर उसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो ऊपर आपको एक लिंक दे रहा हूं, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसकी हम एंगल मान लो फाइंड आउट करना चाहते हैं, ठीक है, इसलिए ये यहाँ पे रखा हुआ है। तो एक्चुअल में sine bar कौन सा है, ये वाला, ठीक है। और sine bar का नाम sine bar क्यों पड़ा, ठीक है, वो भी हमें आगे आके पता लग जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये एंगल्स फाइंड आउट करने के लिए कुछ इस तरह से यूज करते हैं, ठीक है। ये sine bar इस तरह से हम एंगल किसी यहाँ वुड का है, अगर मैं एंगल फाइंड आउट करना चाहता हूँ, ये लाइन है यहाँ पे कोई लगाना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ कि इसका एंगल कौन सा है, तो मैं उसको देख सकता हूँ with the help of sine bar. तो ये देखिए हमारे पास सरफेस प्लेट है। सरफेस प्लेट आप देखना मेट्रोलॉजी एंड इंस्ट्रूमेंटेशन लैब में आपके पास पड़ी ही होगी टेबल पे जरूर, ठीक है, क्योंकि ये सरफेस प्लेट काफी स्मूथ होती है और हॉरिजॉन्टल करके रखी होती है, और इसका ये ये नहीं है कि सरफेस आपका रफ नहीं होगा इसका। तो इसके ऊपर हम इंस्ट्रूमेंट्स रखेंगे, जो भी रखेंगे, सरफेस प्लेट हमें इसलिए यूज होती है। तो हमारे पास मान लेके वो प्रोडक्ट है जिसका हम एंगल फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो हम with the help of sine bar हम करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पे देखिए sine bar हमारे पास आ चुका है। ये sine bar हमारे पास है और इसके ऊपर क्या करेंगे, हम एक प्रोडक्ट रखेंगे जिसका हम एंगल फाइंड आउट करना चाहते हैं। तो ये प्रोडक्ट है जो, ये हम सीधा ऊपर जाके रख देंगे इसके ऊपर, और हम प्रोडक्ट को कुछ इस तरह से रखेंगे कि इसका ये वाला सरफेस जो है ये हॉरिजॉन्टल हो जाए। एंगल हमें इसका पता करना है, देखिए यहाँ इंक्लाइंड है ना, तो यहाँ इस दूसरे सरफेस को हम इस तरह रखेंगे ताकि वो हॉरिजॉन्टल हो जाए, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल है या नहीं है उसका कैसे पता करें, उसका पता करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक डायल गेज इंडिकेटर लगा देंगे। अब डायल गेज इंडिकेटर आपको पता होना चाहिए, ठीक है, इसका जो नीडल है हमें जीरो जब शो करता है, यहाँ पे जीरो जब शो करेगा तो ये क्या होगा, डायल गेज इंडिकेटर में जीरो शो करने का मतलब कि नीचे वाला जो सरफेस है ये हॉरिजॉन्टल है, ठीक है। इसके ऊपर हम इसे मूव करके देखेंगे, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल है या नहीं है। तो इसकी वर्किंग भी आपको पता होनी चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और हम क्या करेंगे, अब ये देखिए इंक्लाइंड हो गया, ये sine bar तो इंक्लाइंड है, तो इसको सपोर्ट देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम स्लिप गेजेस लगा देंगे। देखिए स्लिप गेजेस यहाँ पे अलग अलग हाइट के होते हैं, तो हम वो यहाँ पे लगा देंगे। एक रोलर के नीचे लगा दिए, अब दूसरे रोलर के नीचे भी हम लगा देते हैं, इसी तरह हम ये लगा देंगे, ठीक है। दोनों साइड हमने लगा दिए। देखिए अलग अलग तरीके होते हैं सबके, और प्रोडक्ट पे भी डिपेंड करता है। कई बार यहाँ पे ये जो स्लिप गेज है ना, उसकी जरूरत नहीं पड़ती हमें, हमें ये सीधा सीधा जमीन पे ही रख लेते हैं इसको, इस रोलर को, ठीक है। अकॉर्डिंग टू प्रोडक्ट हमें देखना होता है। जैसे मैंने आपको दिखाया था ना जो पहली पहली फोटो में, वहां पे ये नहीं था, ठीक है, ये सीधा जमीन पे रखा हुआ था। तो जरूरी नहीं है ये स्लिप गेज आएगा ही आएगा, तो आपके प्रोडक्ट पे डिपेंड करेगा सारा कुछ, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे स्लिप गेज लगे हुए हैं, यहाँ पे स्लिप गेज लगे हुए हैं, तो स्लिप गेज की हाइट उस पर लिखी होती है। तो यहाँ देखिए, और sine bar की जो लेंथ है ये ऑलरेडी डिफाइंड होती है, ये प्री डिफाइंड होती है, उसके ऊपर लिखी होती है। ये लेंथ जो होती है वो इस रोलर के सेंटर से इस रोलर के सेंटर तक की लेंथ होती है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में कई बार पूछ लेते हैं, तो आप इसको भी याद रखिए। तो इसकी जो हाइट है ये मान लेते हैं एच टू, इसकी जो हाइट है उसको हम मान लेते हैं एच वन, ठीक है। ये हाइट कैसे पता कर सकते हैं, स्लिप गेजेस जब आप लगाएंगे तो उसको प्लस करके आप वैल्यू देख सकते हैं कि मेरे स्लिप गेजेस कितने यूज हुए हैं, ठीक है। अब देखिए, अब गेम शुरू होगी मेन। अब हमें एंगल फाइंड आउट करना है, तो एंगल फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे एच वन जो हाइट है यहाँ पे मैंने बना दी, ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं, तो एच वन हाइट बना दी। एच टू हाइट यहाँ पे है, ये एच टू हाइट है। अब मेरे पास एक चीज देखो, ये एक ट्रायंगल की शेप दे रहा है, ट्रायंगल की शेप दे रहा है। अगर मैं इसको यहां से एक लाइन लगा दूं यहां तक, अगर यहां तक एक लाइन लगा दूं तो मेरे पास ऊपर क्या बनेगा, एक ट्रायंगल बन जाएगा बस, ठीक है। तो कुछ इस तरह से है कि हम इसको यूज करेंगे as a right angle triangle, ठीक है, इसको हम राइट एंगल ट्रायंगल बना देंगे। किस तरह से है आप देखिए यार, सीधी सी बात है, ये कुछ इस तरह से कि अगर मैं यहां से यहां तक की लाइन लगा दूं, ठीक है, यहां से यहां तक की लाइन लगा दूं, तो ये इस तरह से है कि ये रहा।
मेरे पास ये जो ट्रायंगल है ये कुछ इस तरह से शो होगी, ठीक है। ये जो लेंथ है, ये लेंथ कौन सी है, ये है लेंथ ऑफ sine bar. और ये हाइट क्या होगी, H2 में से अगर H1 माइनस कर दूं, कुछ इस तरह से था, आपको यहां दिखा दूं, H2 था टोटल में से H1 माइनस कर दूं तो मेरे पास ये देखिए ये जो है यहां लाइन आ जाएगी, ठीक है। आपको मैं करके दिखाता हूं अगर आपको ज्यादा क्लैरिटी चाहिए तो। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, एक लाइन लगा दूंगा, एक लाइन सीधी लगा देता हूं और ये लाइन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ ये सामने वाला लेंथ क्या हो जाएगी, यहां से यहां तक H1 हो जाएगी, मतलब H2 में से H1 माइनस कर दूं तो मुझे ये लेंथ पता लग सकती है, कौन सी, H2 में से H1 माइनस कर दूं तो ये पता लग जाएगी। और ये लेंथ जो है वो ये है, और ये एंगल कौन सा बनेगा, थीटा, जो हमें पता करना है, ठीक है। तो मेरे पास इस तरह से ये बन जाएगा, ये बन जाएगा। तो ये देखिए ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गई, तो एंगल के सामने वाला क्या होगा, परपेंडिकुलर, और ये होगा हाइपोटेनस। तो साइन थीटा का क्या फॉर्मूला होता है, साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेनस, हाइपोटेनस। और परपेंडिकुलर हमारे पास क्या है, H2 माइनस H1, और हाइपोटेनस मेरे पास क्या है, L। L क्या है, लेंथ ऑफ sine bar. तो हम क्या करेंगे, थीटा इधर रख लेंगे और साइन इनवर्स इधर कर देंगे, जो भी उसकी वैल्यू आएगी उसका साइन इनवर्स कर देंगे और उस वैल्यू का साइन इनवर्स करने के बाद एंगल आ जाएगा, हमें एंगल पता लग जाएगा प्रोडक्ट का। तो जो एंगल होगा वो यहाँ पे लिख देंगे कि इतना एंगल है। तो इस तरह से आप sine bar की हेल्प से एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ आया है तो आप कमेंट में जरूर बताएं मुझे कि आपको ये चीज समझ आई है या नहीं आई है। Thank you, thank you so much.